एक फिल्म के लिए करोड़ों की दौलत दांव पर लगाई। हिंदी सिनेमा के सबसे शानदार एक्टर्स में से एक होने के अलावा मनोज कुमार सबसे सफल डायरेक्टर्स में से एक भी थे। उन्होंने उपकार, पूरब और पश्चिम और रोटी कपड़ा और मकान जैसी सफल फिल्में बनाई। उनकी एक ऐसी फिल्म के बारे में हम ट्यूसडे तड़का में बताने जा रहे हैं, जिसने सारे रिकॉर्ड्स तोड़ दिए थे और इसके लिए डायरेक्टर को अपना बंगला बेचना पड़ा था। मनोज की सबसे बड़ी पीरियड एक्शन ड्रामा फिल्म क्रांति थी, जो 1981 में सबसे ज्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म बन गई। इसके एक्टर्स में खुद मनोज कुमार, दिलीप कुमार, शशि कपूर, शत्रुघ्न सिन्हा, हेमा मालिनी और परवीन बाबी थे और 19वीं शताब्दी पर बेस्ड क्रांति उस समय बनी सबसे महंगी भारतीय फिल्मों में से एक थी। इसका बजट करीब तीन करोड़ रुपए आंका गया था। जैसे ही शूटिंग शुरू हुई, मेकर्स इस फिल्म से पीछे हट गए और पैसे देने की जिम्मेदारी खुद मनोज कुमार पर छोड़ दी गई। हालांकि मनोज कुमार ने फिल्म बनाने के लिए दिल्ली में अपना बंगला और मुंबई में अपनी जमीन बेच दी। लेकिन जब क्रांति को 180 दिनों तक रोकने के बाद आखिरकार रिलीज कर दिया गया, तो मनोज कुमार के सभी प्रयास सार्थक साबित हुए। पीरियड एक्शन ड्रामा ब्लॉकबस्टर बन गई और सिनेमाघरों में 400 से अधिक दिनों तक चली। इसने 26 केंद्रों पर सिल्वर जुबली और कई जगहों पर गोल्डन जुबली पूरी की।